हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी लोग? मुझे उम्मीद है कि आप लोग अच्छे होंगे। तो देखिए, आज हम लोग करने वाले हैं Practice Set 5.5 का Question number 3 और क्वेश्चन नंबर 4, ठीक है। और इसके पहले की वीडियो में हमने कौन-कौन से क्वेश्चंस देखे थे, तो सबसे पहले मैंने आप लोगों को मिड पॉइंट थ्योरम के बारे में बताया था और फिर हमने क्या देखा था, क्वेश्चन नंबर 1 और 2, ठीक है। तो चलिए अभी क्वेश्चन नंबर 3 को हम लोग सॉल्व करते हैं। तो इस वाले क्वेश्चन में ये फिगर दिया गया है, आप देख सकते हो। और इन्होंने क्या बोला है कि ये जो ट्रायंगल ए बी सी है ना, ट्रायंगल ए बी सी, ये कैसा ट्रायंगल है, तो ये एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है। इक्विलेटरल ट्रायंगल का मतलब क्या होता है, वो ट्रायंगल जिसके तीनों साइड्स क्या हो, कॉन्ग्रुएंट हो, ठीक है। फिर उसके बाद इन्होंने देखिए यहाँ पे आगे क्या बोला है कि ये जो पॉइंट एफ है ना, ये ए बी का मिड पॉइंट है, ठीक है। और बी सी का मिड पॉइंट क्या है, पॉइंट डी, और पॉइंट ई ए सी का मिड पॉइंट है, ठीक है। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन दी गई है। हमें यहाँ पे क्या प्रूव करना है कि ये जो ट्रायंगल एफ ई डी है ना, ये एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है, ये हम लोगों को प्रूव करना है। एफ ई डी का मतलब कौन सा ट्रायंगल, देखो एफ ई डी यानी कि ये वाला जो ट्रायंगल है ना, ये एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है, ऐसा हम लोगों को यहाँ पर प्रूव करना है, ठीक है। अब ये कैसे होगा, चलो समझते हैं। तो ये बहुत ही आसान क्वेश्चन है, देखिएगा अभी हम लोग यहाँ पे मिड पॉइंट थ्योरम लगाएंगे और जो हमको प्रूव करना है ना वो हो जाएगा, ठीक है। तो चलो समझते हैं। यहाँ पे हम सबसे पहले क्या करेंगे स्टूडेंट, गिवन लिखेंगे। गिवन में आप क्या लिखोगे, यहाँ पे हम ये लिखेंगे कि triangle A B C is an equilateral triangle, is an equilateral triangle, ठीक है। इक्विलेटरल ट्रायंगल का मतलब आप जानते ही हो क्या होता है, इक्विलेटरल ट्रायंगल यानी कि इसके जो सभी साइड्स है ना वो आपस में क्या हो जाएंगे, कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे। मतलब ए बी के इक्वल क्या होगा बच्चे लोग, बी सी है ना, और बी सी के इक्वल क्या हो जाएगा, ए सी। ऐसा मैंने कैसे लिख दिया, क्योंकि ये ट्रायंगल कैसा ट्रायंगल है, तो इक्विलेटरल ट्रायंगल है, ठीक है। और यहाँ पे क्या इन्फॉर्मेशन दी गई है, तो यहाँ पे ये बातें बताई गई हैं। चलिए हम इसको भी लिख लेते हैं। गिवन पार्ट में क्या लिखेंगे, points F D, F D and E are mid points of, mid points of side AB, side BC, side AC respectively, ठीक है, and side AC respectively. देख लेते हैं एक बार, F जो है वो AB का है, D BC का है, और ये जो E है वो AC का है, ठीक है, बराबर है, है ना। तो ये गिवन में हमने लिख दिया। अब जो हम लोगों को प्रूव करना है वो हम कहाँ पे लिखेंगे स्टूडेंट, टू प्रूव में लिखेंगे, ठीक है। तो बताइए हम लोग को क्या प्रूव करना है, हमें ये प्रूव करना है कि triangle F A D is an equilateral triangle, equilateral triangle.
ये हम लोगों को प्रूफ करना है। तो चलिए यहाँ से जो इसका प्रूफ है ना वो हम शुरू करते हैं। तो कैसे होगा चलो आपको बताती हूँ। देखो अगर मैं ऐसा प्रूफ कर दूँ कि यहाँ पर ये जो छोटू वाला ट्रायंगल है ना, इसके सभी साइड्स क्या आ जाए, इक्वल आ जाए, यानी कि F D which is equal to E D और ये इक्वल आ जाए एफ ई के, तो फिर हम बोल सकते हैं कि given triangle is a, is an equilateral triangle. ठीक है, तो हमें क्या करना होगा, इसके तीनों साइड्स को कॉन्ग्रुएंट लाना होगा। अब कैसे आएगा चलिए समझते हैं। तो देखिएगा यहाँ पर सबसे पहली बात गिवन से हमको क्या मिला कि ये जो ए बी है ना, ध्यान से देखो इधर, ये जो ए बी है विच इज इक्वल टू क्या है, बी सी के इक्वल है, और फिर ये किसके इक्वल है, तो ए सी के इक्वल है। तो यहाँ पे मैं लिख देती हूँ, ये मैंने कहाँ से लिखा स्टूडेंट, गिवन से लिखा ना, तो इसका कारण हम बता देंगे फ्रॉम गिवन। ठीक है, अब उसके बाद हम लोग क्या करेंगे ना, इसमें एक और काम करने वाले हैं। यहाँ पर मतलब यहाँ पर ना वन बाई टू से हम मल्टीप्लाई कर देंगे। ऐसा क्यों मैं कर रही हूँ अभी आपको थोड़ी देर में पता चल जाएगा, पहले लिखने दो। क्या करेंगे हम वन बाई टू से ना मल्टीप्लाई कर देंगे हर जगह। ठीक है, तो यहाँ पे one by two A B हो जाएगा, फिर इधर क्या आएगा one by two B C और इधर आ जाएगा one by two A C. हमने यहाँ पे क्या किया, मल्टीप्लाई किया ना, तो लिखो इसका कारण और इसको लिखना है इक्वेशन नंबर वन। इधर क्या लिखोगे, मल्टीप्लाइड बाई वन बाई टू। ठीक है, अब उसके बाद हमें क्या करना है, ध्यान से देखिएगा। जैसे कि हम यहाँ पे जानते हैं पॉइंट एफ क्या है स्टूडेंट, मिड पॉइंट है, और ये डी क्या है, मिड पॉइंट है। पहले आप समझ लो यहाँ पे मिड पॉइंट थ्योरम लगने वाला है। तो एफ और डी क्या है, मिड पॉइंट्स। तो मैंने क्या किया, ये दोनों मिड पॉइंट्स को ज्वाइन किया ना, तो ये वाली जो लाइन हमको मिले, मिली है, मतलब ये जो एफ डी, ये ए सी के क्या हो जाएगा, पैरेलल हो जाएगा। यानी अगर मैं आपसे एफ डी का लेंथ पूछूँ तो आप मुझे क्या बोलोगे, ये क्या होगा, हाफ ऑफ ए सी, है ना। उसी तरीके से ये भी हो जाएगा, ये किसके पैरेलल होगा, इसके पैरेलल होगा, और इसका लेंथ क्या होगा, हाफ ऑफ ए बी। उसी तरीके से ये भी, इसका लेंथ क्या होगा, हाफ ऑफ बी सी। ठीक है, तो चलो यहाँ पे हम लिखते हैं, क्या करेंगे, पहले हम ये लिखते हैं कि वो जो तीनों पॉइंट्स है ना वो क्या है, तो वो मिड पॉइंट्स हैं। तो क्या लिखेंगे, points F D E, F D and E, and E are the mid points of, mid points of side A B, side B C and side A C respectively.
ये भी क्वेश्चन में दिया गया है तो यहाँ पे हम लिख देंगे गिवन, ठीक है। चलो अब आगे का देखिएगा, अगर ये मिड पॉइंट्स है तो अभी हम देखो कौन कौन सा लेने वाले हैं, इन दोनों को लेने वाले हैं। मैंने क्या किया, ये दोनों मिड पॉइंट्स को ज्वाइन कर दिया, ठीक है। तो ये जो एफ डी है ना, इसका लेंथ किसके इक्वल हो जाएगा स्टूडेंट, तो हाफ ऑफ ए सी है ना। तो यहाँ पर मैं लिखूंगी कि therefore my by mid point theorem, ठीक है, बाय मिड पॉइंट थियरम। तो मिड पॉइंट थियरम से क्या होगा, ये जो एफ डी है ना, एफ डी ये किसके इक्वल हो जाएगा, तो हाफ ऑफ ए सी, ये ए सी के आधा के इक्वल हो जाएगा। इसको हम लिखेंगे इक्वेशन नंबर टू, ठीक है। उसी प्रकार से यहाँ पर भी होगा, देखिएगा अभी हम इन दोनों को लेने वाले हैं, पॉइंट डी और ई। ये जो ई है ना, ये किसका मिड पॉइंट है, ए सी का, और डी किसका है, बी सी का, बराबर। तो मैंने क्या किया, इन दोनों को ज्वाइन कर दिया, तो ये वाला जो सेगमेंट है ना वो किसके पैरेलल होगा, ए बी के पैरेलल होगा। यानी ये जो ई डी है ना, इसका लेंथ क्या होगा, हाफ ऑफ ए बी, क्योंकि इसके पैरेलल में जो लाइन रहती है उसी का वो आधा होता है। मिड पॉइंट थ्योरम याद है ना आप लोगों को। तो देखो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे स्टूडेंट, यहाँ पे हम लिखेंगे E D which is equal to half of, किसका हाफ होगा, तो ए बी का हाफ हो जाएगा, ठीक है। इसको हम लोग लिखेंगे इक्वेशन नंबर थ्री। समझ में आ रहा है कि नहीं? देखो हर जगह हम लोग मिड पॉइंट थ्योरम ही लगा रहे हैं। अब उसके बाद यहाँ पर इसके लिए भी देखो, अभी इसको लेंगे, इसको लेंगे, ये दोनों क्या है, मिड पॉइंट्स है। मैंने क्या किया, मिड पॉइंट्स को ज्वाइन कर दिया, तो ये जो लाइन सेगमेंट हमको मिला है ना, ये पैरेलल होगा थर्ड वाली साइड यानी कि बीसी के। और अगर इसका लेंथ पूछा जाए तो ये क्या होगा, हाफ ऑफ बीसी। तो देखिएगा यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, यहाँ पे लिखेंगे कि F E which is equal to half of B C, और इसको हम लिखेंगे स्टूडेंट इक्वेशन नंबर फोर, ठीक है। तो चलो यहाँ से आप लोगों को क्या समझ में आया, इक्वेशन नंबर वन देखिए और इक्वेशन नंबर टू थ्री फोर सबको देखिए। यहाँ पे क्या है, हाफ ऑफ ए सी, फिर यहाँ पे क्या है, हाफ ऑफ ए बी, यहाँ पे क्या है, हाफ ऑफ बी सी। तो देखिएगा ये सभी क्या है, आपस में देखो इक्वल है, है कि नहीं। यानी कहने का मतलब क्या है, सुनिए, ये जो हाफ ऑफ ए सी है ना स्टूडेंट, कहा गया हाफ ऑफ ए सी, इसके प्लेस में मैं क्या लिख सकती हूँ, एफ डी लिख सकती हूँ, है ना। इसमें देखते जाइएगा, ये जो आपको दिखाई दे रहा है ना, रुको मैं इधर लिखती हूँ, देखो यहाँ पे मैं लिखती हूँ कि from one two three and four, ठीक है। तो ये चारों इक्वेशंस से हमें क्या देखना है, देखो जैसे हाफ ऑफ ए बी है ना, तो हाफ ऑफ ए बी के प्लेस पे हम क्या लिख सकते हैं, ई डी लिख सकते हैं। क्या लिख सकते हैं, ई डी। तो चलो इसके प्लेस पे हम लोग लिख देते हैं स्टूडेंट ई डी, ठीक। फिर आगे देखिएगा हाफ ऑफ बी सी, तो हाफ ऑफ बी सी के प्लेस पे हम क्या लिख सकते हैं, एफ ई लिख सकते हैं, यस। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, F E which is equal to, फिर इधर क्या है, हाफ ऑफ ए सी, तो हाफ ऑफ ए सी के प्लेस पे हम क्या लिख सकते हैं, एफ डी लिख सकते हैं। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर क्या लिख दिया स्टूडेंट, एफ डी लिख दिया, ठीक है। तो यहाँ पे आया क्या है, ई डी कहाँ पर है, यहाँ पर है, तो ये ई डी जो है ये इक्वल होगा किसके, एफ ई के, यानी इसके इक्वल होगा, और ये इक्वल हो जाएगा एफ डी के। एफ डी कहाँ पर है, ये देखो एफ डी, मतलब हमने क्या देखा कि ये जो छोटू वाला ट्रायंगल है ना, ये अंदर वाला ट्रायंगल, इसके तीनों के तीनों साइड्स क्या आए, तो इक्वल आए, कॉन्ग्रुएंट आ गए, ठीक है। और यही तो हम लोगों को लाना था। अगर किसी भी ट्रायंगल में उसके तीनों साइड्स कॉन्ग्रुएंट होते हैं तो फिर वो कैसा ट्रायंगल होता है, तो वो इक्विलैटरल ट्रायंगल होता है, ठीक है। तो देख लीजिए हमने तो ये ला दिया ना, तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे कि इन ट्रायंगल, ध्यान से देखिए, in triangle F E D, F D E, F D E, यही नाम था ना, एफ ई डी, ओके। चलो ट्रायंगल एफ ई डी में देखिएगा, ये जो एफ डी है ना, एफ डी ये किसके इक्वल है, तो डी ई के, और ये इक्वल है एफ ई के। मतलब यहाँ पे तीनों के तीनों साइड्स क्या है, इक्वल है। और अगर ऐसा है तो फिर आप क्या बोलोगे, therefore triangle F E D is an equilateral triangle, ये एक इक्विलैटरल ट्रायंगल है, ठीक। बस यही है आप लोगों का फाइनल आंसर। देखो कितना सिंपल था। तो देख लीजिए इसको अच्छे से Question number 3, और फिर उसके बाद हम लोग देखेंगे Question number 4, वो भी सिंपल ही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो ये रहा आपका फोर्थ क्वेश्चन। देखिए इसमें क्या लिखा हुआ है कि ये जो सेगमेंट पीडी है ना, ये देखो यहाँ पर ये क्या है, मीडियन है, कौन से ट्रायंगल का, तो ट्रायंगल पी क्यू आर का, ठीक है। देखो ये बड़ा वाला ट्रायंगल आपको दिखाई दे रहा होगा, इसका मीडियन क्या है, तो ये जो पीडी है ना, ये क्या है, इसका मीडियन है। और यहाँ पे क्या इन्फॉर्मेशन दी गई है, तो point T is the mid point of segment PD, यानी कि ये जो पॉइंट टी है ना, ये क्या है, पीडी का मिड पॉइंट है, यानी कि पी टी और टी डी दोनों क्या हो जाएँगे, इक्वल हो जाएँगे, ठीक। फिर उसके बाद यहाँ पर इन्होंने हमें क्या बोला है प्रूव करने के लिए, तो P M upon P R which is equal to one by three, ये हम लोगों को प्रूव करना है। और देखिएगा यहाँ पर इन्होंने कुछ हिंट दिया है हमें ना, यहाँ पे कुछ कंस्ट्रक्शन करना होगा जो ऑलरेडी ये फिगर में किया हुआ है, अगर नहीं किया रहता तो हम करते। डी एन पैरेलल होगा किसके, क्यू एम के, ऐसा हमको यहाँ पे कंस्ट्रक्शन करना है ना। तो देखो ये रहा डी एन और ये रहा क्यू एम, तो ऑलरेडी इन्होंने बनाया हुआ है, बस इसी चीज़ को हम लोग क्या करेंगे, कंस्ट्रक्शन में लिख देंगे, ठीक है। अगर ये नहीं रहता ना तो हम लोग क्या करते, यहाँ पे ड्रॉ करते, लेकिन इन्होंने ऑलरेडी किया हुआ है। तो चलिए अभी देखते हैं। और सबसे पहले हम क्या करेंगे स्टूडेंट, इसका गिवन पार्ट लिखेंगे, है ना। ध्यान से देखो, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, इतना सारा ये लाइन वगैरह देख करके डरने का नहीं, ठीक है। देखो आपको बताती हूँ कैसे होगा। गिवन तो आप जानते हो कैसे लिखा जाता है, जो क्वेश्चन में दिया गया है वो लिख देने का। क्या लिखेंगे यहाँ पर कि segment P D is a median, median of triangle P Q R, ठीक है, ये पहली चीज। और दूसरा यहाँ पे क्या दिया है कि पॉइंट टी क्या है, point T is the mid point of segment P D, ठीक है। ये आपका गिवन पार्ट हो गया। अब देखिए हमें क्या प्रूफ करना है, यहाँ पे हम लिखेंगे टू प्रूफ। क्या प्रूफ करना है, तो P M upon P R which is equal to one by three, ठीक है। ये हम लोगों को प्रूफ करना है, यही प्रूफ करना है ना। एक बार मैं टेक्स्ट बुक में देखूँ, P M upon P R which is equal to one by three, सही है। चलो अब उसके बाद हम यहाँ पे क्या करेंगे स्टूडेंट, कंस्ट्रक्शन करेंगे। देखो जो हिंट में दिया गया है तो कंस्ट्रक्शन में हम इसको लिख देते हैं कंस्ट्रक्शन। क्या लिखेंगे, draw D N is parallel to Q M, ठीक है। ये हो गया हमारा कंस्ट्रक्शन। अब चलिए यहाँ से जो इसका प्रूफ है ना वो हम शुरू करते हैं। तो आपके दिमाग में converse of mid point theorem होना चाहिए। चलिए एक बार आपको रिवाइज करवा देती हूँ। बताओ, अ, जो कन्वर्स था मिड पॉइंट थ्योरम का, उसने मतलब उसमें क्या हमने देखा था कि जैसे कि हमारे पास एक ट्रायंगल है और ट्रायंगल में किसी भी एक साइड का मिड पॉइंट है हमारे पास, है ना। और फिर हमने क्या किया, वो मिड पॉइंट से अगर हम लाइन सेगमेंट ड्रॉ करते हैं जो किसके पैरेलल होती है, थर्ड वाली साइड के, जैसे यहाँ पर देखो ये रहा, ठीक है। तो यहाँ पे ये मिड पॉइंट है और मैंने इस तरीके से लाइन ड्रॉ की जो इसके पैरेलल होगी, ठीक है। तो ये जहाँ पर थर्ड वाली साइड यानी ये तीसरी साइड को जहाँ पे इंटरसेक्ट करती है ना, वो पॉइंट इसका क्या बन जाता है, मिड पॉइंट बन जाता है, ठीक है। याद है ना, तो बस याद रखिएगा क्योंकि converse of mid point theorem का यूज करके हम इसको प्रूव करने वाले हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं। सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे ना, यहाँ पे एक ट्रायंगल लेने वाले हैं। कौन सा ट्रायंगल लेंगे, तो ये वाला ट्रायंगल लेंगे। कौन सा, ये वाला। देखो आपको समझाती हूँ, पी डी एन, ये वाला ट्रायंगल है ना, इसमें कई सारे ट्रायंगल है लेकिन पहले इसको लेंगे पी डी एन। नाम देखो आपको समझ में आएगा। यहाँ पे हम लिखते हैं in triangle P D N, ठीक है। ट्रायंगल पी डी एन में हमें क्या लाना है पता है, ये जो पॉइंट एम है ना, इसको हम लोग मिड पॉइंट लाएँगे। कैसे आएगा अभी पता चलेगा, रुको। देखो ट्रायंगल पी डी एन में हमने क्या देखा, ये जो पॉइंट टी है ये क्या है, मिड पॉइंट है पी डी का। ये देखो यहाँ पे लिखा हुआ है point T is the mid point of segment P D. तो हम लिखते हैं कि point T is the mid point of, point T is the mid point of, mid point of segment P D, ठीक है। ये कहाँ से लिखा बोलो जल्दी से, गिवन था ना, तो यहाँ पे हम लिख देंगे स्टूडेंट गिवन, ठीक है। चलो पहली चीज़ तो ये हो गई। देखो converse of mid point theorem use करने के लिए हमारे पास दो कंडीशन होनी चाहिए। पहला तो किसी भी एक साइड का मिड पॉइंट होना चाहिए और जो हम सेगमेंट बनाएँगे ना वो पैरेलल होना चाहिए। तो देख लीजिएगा यहाँ पर मैंने इधर क्या लिखा है कि ये जो डी एन है ना, देखो डी एन और क्यू एम क्या है, पैरेलल है। अब ये जो क्यू एम है ना, क्यू एम क्या मैं इसको टी एम लिख सकती हूँ? बिल्कुल लिख सकते हैं क्योंकि ये वही लाइन है ना, क्यू एम बोलो या फिर टी एम बोलो, दोनों का मतलब तो सेम ही होगा। तो अभी मैं यहाँ पे क्या लिख सकती हूँ कि ये जो क्यू टी है ना स्टूडेंट, ये पैरेलल है किसके, डी एन के। ये हमने कहाँ से लिखा, तो कंस्ट्रक्शन से लिखा। इसका रीज़न हम यहाँ पे लिखेंगे कि फ्रॉम कंस्ट्रक्शन है ना।
कंस्ट्रक्शन में हमने क्या देखा था, यहाँ पे देख लीजिए, कंस्ट्रक्शन में हमने ये देखा था कि ये जो डी एन है ना, ये पैरेलल है क्यू एम के, इसीलिए ये जो क्यू टी है ये पैरेलल किसके हो जाएगा, डी एन के हो जाएगा, ठीक है। तो इस वाले ट्रायंगल में एक तो हमें मिड पॉइंट मिला और यहाँ से हमने ये जो लाइन खींची, लाइन सेगमेंट बनाया, वो क्या है, पैरेलल है थर्ड मतलब दूसरी वाली साइड के, ठीक है। देखो ये पहली साइड, ये दूसरी साइड, ये तीसरी साइड, तो दूसरी वाली, दूसरी वाली साइड के क्या है, ये पैरेलल है, यानी कि हम लोग यहाँ पे converse of mid point theorem से क्या बोल सकते हैं कि ये जो पॉइंट है ना, जैसे ये वाला जो सेगमेंट है पैरेलल सेगमेंट, ये कहाँ पे जाकर के इंटरसेक्ट कर रहा है, ये वाले साइड को पॉइंट एम पे, तो पॉइंट एम क्या बन जाएगा, इसका मिड पॉइंट बन जाएगा, यानी कि पी एम और एम एन दोनों आपस में क्या हो जाएंगे स्टूडेंट, इक्वल हो जाएंगे। तो अभी डायरेक्टली आप यहाँ पे ये लिख सकते हो कि P M which is equal to क्या आएगा, एम एन, और ये हमने कैसे लिखा, तो converse of mid point theorem, और इसको आप लिखिएगा इक्वेशन नंबर वन, ठीक है। चलो मैं इधर लिख देती हूँ converse of mid point theorem, ठीक है, समझ में आया ये हमने कैसे किया। अब उसके बाद हम क्या करने वाले हैं ना, इन दोनों को इक्वल लाने वाले हैं। अब ये कैसे आएगा, देखो अभी हम ये वाला ट्रायंगल लेंगे, कौन सा ट्रायंगल लेंगे, नाम सुनो, पहले हमने ये वाला ट्रायंगल लिया था पी डी एन, अब हम ये वाला ट्रायंगल लेंगे, कौन सा, एम क्यू आर, ठीक है। इसमें भी हम लोग converse of mid point theorem लगाएंगे और ये जो है ना एम एन और एन आर को इक्वल लाएंगे, ठीक है। चलिए देखते हैं, अब यहाँ पे हम लिखेंगे कि इन ट्राइंगल, कौन सा ट्राइंगल बोला था, क्यू एम आर, ठीक है, in triangle Q M R. इस ट्राइंगल में देखिएगा ये दो कंडीशन होनी चाहिए, converse of mid point theorem use करने के लिए हमारे पास ये दो कंडीशन होनी चाहिए। तो देखो ये जो पॉइंट डी है ना स्टूडेंट, ये क्या हो जाएगा, मिड पॉइंट हो जाएगा। किसका मिड पॉइंट होगा, क्यू आर का मिड पॉइंट होगा। आप बोलेंगे ये तो कहीं पे दिया ही नहीं है, लेकिन ये तो दिया है ना। देखो पीडी क्या है, मीडियन है ट्रायंगल पी क्यू आर का, है ना। पीडी क्या है, मीडियन। तो देखो मीडियन का मतलब क्या होता है, जैसे मीडियन यानी क्या, जैसे मेरे पास ये ट्रायंगल है और ये वाली जो साइड है ना इसका मिड पॉइंट ये है, तो अगर मैं वर्टेक्स और मिड पॉइंट को ज्वाइन करूँ तो ये जो सेगमेंट मुझे मिलेगा ना, इसी को मैं क्या बोलूंगी स्टूडेंट, मीडियन बोलूंगी, बराबर। मीडियन के बारे में आप जानते हो ना। तो देखिए ये जो, अ, पीडी है ये क्या है, मीडियन है, यानी कि पॉइंट टी क्या हो जाएगा, मिड पॉइंट हो जाएगा, किसका, क्यू आर का। तो चलो यहाँ पे हम लिखते हैं कि point D is the mid point of, is the mid point of side Q R. ये कहाँ से लिखा, तो अगर उन्होंने उसको मीडियन बोला है क्वेश्चन में, यानी कि ये मिड पॉइंट हो जाएगा, तो आप यहाँ पे डायरेक्टली लिख दो गिवन, ठीक है। ये हमने गिवन में से लिखा, मत पूछना कि कहाँ पे लिखा है, मैंने एक्सप्लेन किया ना, मीडियन है ये, इसीलिए पॉइंट डी इसका मिड पॉइंट हो जाएगा, ठीक है। चलो पहली चीज तो ये हो गई। और यहाँ पे बताओ, अ, मिड पॉइंट तो हमें मिल गया और हमें एक पैरेलल, मतलब वो पैरेलल सेगमेंट भी चाहिए। तो देखिए ये डी एन क्यू एम के पैरेलल हो सकता है, क्या हो सकता है ना, देखो यहाँ पे ड्रॉ किया था हमने कंस्ट्रक्शन में। तो चलो यहाँ पे हम लिखेंगे कि ये जो डी एन है ना, D N this is parallel to Q M, ये कहाँ से लिखा, फ्रॉम कंस्ट्रक्शन, तो इसका कारण बताइएगा कंस्ट्रक्शन, ठीक है। अब उसके बाद हम क्या बोल सकते हैं, दो चीजें तो हमको मिल गई ना, तो by converse of mid point theorem इससे हम क्या बोल सकते हैं, जल्दी से सोच करके बताइए। ये देखिए ये वाला जो मतलब ये जो मिड पॉइंट है और यहाँ से हमने ये जो सेगमेंट खींचा वो इसके पैरेलल है, तो ये कहाँ पे जाकर के इस वाली साइड को मिल रहा है, ये पॉइंट एन पे, यानी कि पॉइंट एन जो है ये क्या बन जाएगा, ये मिड पॉइंट बन जाएगा किसका, एम आर का, क्योंकि हमने ये वाला ट्रायंगल लिया था ना, इतना पार्ट हटाओ, देखो एम आर का ये मिड पॉइंट बन जाएगा, यानी कि एम एन और एन आर दोनों आपस में क्या हो जाएँगे, इक्वल हो जाएँगे। तो यहाँ पे हम लिखेंगे कि M N which is equal to N R, ठीक है, और इसको आप लिखिएगा इक्वेशन नंबर टू, और यहाँ पे कौन सा थियरम लगाया, converse of mid point theorem, तो मैं इधर लिख देती हूँ by converse of mid point theorem. चलो इतनी बात तो क्लियर हो गई होगी, अब ज़्यादा कुछ नहीं करना, बस अब आगे देखिए आंसर हमको मिलने वाला है। चलिए अब आप लोग इधर देखिएगा, ये जो चारों पॉइंट्स है पी एम एन और आर, ये चारों के चारों पॉइंट्स क्या है स्टूडेंट, कोलिनियर है, है ना। तो यहाँ पे हम लिखते हैं कि सिंस यहाँ पर पी से एम है और एम से एन है और एन से क्या है आर, मतलब ये सभी के सभी क्या है, कोलिनियर है। यानी कि अगर मुझे पी आर बताना है, देखो यहाँ पर देयरफॉर अगर मुझे पी आर बताना है तो मैं क्या लिखूंगी, पूरा अगर मुझे बताना है तो P M plus M N plus N R, ऐसे करके मैं लिख सकती हूँ ना, क्योंकि मुझे पूरा बताना है, ठीक है। मतलब ये पी आर बताना है तो P R which is equal to क्या होगा, अगर मैं इस वाले साइड इसको इसको प्लस करूँ तो क्या होगा, ये पी आर के इक्वल होगा, यानी P R which is equal to P M plus M N plus N R, ठीक। इतनी बात समझ में आई। अब आप लोगों को क्या करना है ना, यहाँ पे कुछ नोटिस आप लोगों ने किया, चलो एक और यहाँ पे इक्वेशन हमें बनाना पड़ेगा। जैसे इसमें हमने क्या देखा, पी एम जो है वो एम एन के इक्वल है, एम एन किसके इक्वल है, एन आर के इक्वल है। यानी कहने का मतलब क्या है कि पी एम एम एन और ये जो एन आर है ना, ये सभी आपस में क्या हो जाएंगे स्टूडेंट, कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे ना एक और इक्वेशन बना करके लिखिएगा, क्या लिखेंगे, देखो यहाँ पे एम एन है, यहाँ पे एम एन है, मतलब पी एम एम एन के इक्वल है, एम एन एन आर के इक्वल है, यानी कि पी एम एम एन और एन आर ये सभी आपस में क्या हो जाएंगे, इक्वल हो जाएंगे। तो यहाँ पे अभी हम क्या लिखेंगे ना कि P M which is equal to M N which is equal to, last में देखो क्या है एन आर, यहाँ पे लिख देते हैं एन आर। ये सब कहाँ से लिखा, वन और टू से, तो हम इधर बता देंगे फ्रॉम वन एंड टू।
और इसको आप लिख दीजिएगा इक्वेशन नंबर थ्री, ठीक है। ये बात समझ में आई। अब यहाँ पर क्वेश्चन में देख लीजिए क्या क्या आया है, तो पीएम आया है और पीआर आया है। तो पीआर तो यहाँ पे है, अभी ये जो पीएम भी है, ये जो एमएन और एनआर है ना, इन दोनों को हमें यहाँ से हटाने की कोशिश करनी है। तो कैसे हटेगा, बस आप लोग देखते जाओ। पीएम के जगह पे पीएम ही रहने दो। अब ये जो एमएन है ना, देखो एमएन के प्लेस पे हम क्या लिख सकते हैं, एमएन के प्लेस पे क्या मैं पीएम लिख सकती हूँ, ये दोनों इक्वल है ना, M N which is equal to क्या है, पीएम, यानी एम एन के प्लेस पे हम लोग क्या लिख सकते हैं, पीएम लिख सकते हैं। वैसे ही ये जो एन आर है, देखो एन आर के प्लेस पर भी हम लोग पीएम लिख सकते हैं। तो चलो यहाँ पे हम क्या लिख देंगे, पीएम लिख देंगे। ये सब कहाँ से लिखा, फ्रॉम फोर लिख दीजिए, ठीक। चलो अब आगे देखते हैं, यहाँ पर आएगा P R which is equal to P M plus P M plus P M, बताइए तीनों मिलकर के क्या हो जाएगा, थ्री पी एम हो जाएगा, ठीक। अब देखो हमें आंसर मिलने वाला है, हमें P M upon P R which is equal to one by three मिल गया ना। देखो कैसे, देखो ये थ्री इधर मल्टीप्लाई में है, जब इस साइड आएगा तो डिवाइड में हो जाएगा, यानी कि ऊपर कुछ नहीं मतलब क्या वन और थ्री आ जाएगा नीचे, ठीक है। इधर देखो जब ये उस साइड जाएगा तो देखो मान लो ये ऐसा है वन इंटू पी आर, तो जब पी आर उधर जाएगा तो डिवाइड में हो जाएगा, यानी कि पी एम तो पहले से है और यहाँ पे आ जाएगा पी आर। यही हम लोगों को लाना था ना, P M upon P R which is equal to one by three. देखिए यहाँ पे आ चुका है, बस अभी आप इसको सही से करके लिख दो, क्या लिखेंगे, P M upon P R which is equal to one by three, hence proved, ठीक है। तो जो हमें प्रूव करना था आप देख सकते हो हमने प्रूव कर दिया है, ऐसे ही करना था, देख लो इसको अच्छे से। यहाँ पर आपका क्वेश्चन नंबर फोर जो है ये कंप्लीट हुआ, ठीक है। बहुत ज़्यादा ये डिफिकल्ट नहीं है। देखो सबसे पहले हमने ये वाला ट्रायंगल लिया, इसमें इसको मिड पॉइंट दिखाया, यानी कि पी एम और एम एन को इक्वल लाया। फिर हमने ये वाला ट्रायंगल लिया, कौन सा, ये वाला ट्रायंगल लिया और इसमें हमने इसको मिड पॉइंट दिखाया और फिर जाके हमने प्रूव कर दिया, ठीक है। तो इसको आप लोग अच्छे से देख लीजिए। यहाँ पर आपका ये जो चैप्टर नंबर फाइव है ना, ये होता है कंप्लीट, ठीक है। तो बाकी के सारे चैप्टर्स तो कंप्लीट हैं ही, प्लेलिस्ट में जाइए और जाकर के आप लोग सारे वीडियोस को देख सकते हैं, ठीक। और जो Problem set 5 है ना, ये मैंने ऑलरेडी कंप्लीट करवा दिया है, तो Problem set 5 के जो वीडियोस है ना, उनका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, तो वहाँ से जा कर के आप लोग जो आगे वाले मतलब प्रॉब्लम सेट के क्वेश्चन हैं उनको सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए अभी यहीं पे रुकते हैं और नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखेंगे, क्या देखेंगे, मतलब जो आगे के चैप्टर्स हैं उनको हम देखेंगे, ठीक है। तो चलिए चलते हैं, गुड बाय एवरीवन।